अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, उम्मीद है कि आप सब ठीक होंगे, अपने घरों में रहते होंगे। तो आज का जो लेसन है ये है class 8th के science सब्जेक्ट का लेसन, चैप्टर नंबर 16, The Cell. और मैं आपके आपका teacher Manzoor Ahmad Dar जो आपको ये पढ़ाएंगे। तो मैं आपको एक एग्जांपल देता हूँ पढ़ने से पहले, सेल पढ़ने से पहले। एक आपका मकान है, घर आपका है, बाहर से दिखता है कि एक बिल्डिंग है, बहुत अच्छा, अच्छा, अच्छी बनाई गई बिल्डिंग है, छत है, पूरा चार वॉल्स हैं, खिड़कियां हैं, सब कुछ है। बट अगर आपने मकान को ब-, बनते हुए देखा होगा, आपको पता होगा कि वो असल में बनता किस चीज़ का है, बेसिक ब्लॉक्स क्या होते हैं जिनसे मकान हम खड़ा करते हैं। ऑब्वियसली ब्रिक्स, सेर। तो ब्रिक्स जब हम एक दूसरे से मिलाते हैं, पहले एक से दो, दो से तीन, तीन से चार, चार से पचास, सौ, दो सौ, तीन सौ, तो वो एक वॉल खड़ा होता है। फिर दूसरे साइड से भी मिलाते हैं, फिर तीसरे से भी, फिर चौथे से भी, तो एक फोर वॉल्स खड़े होते हैं, फिर छत बनाते हैं, तो ऐसे ही घर बनता है। जैसे ब्रिक्स से घर बनता है, वैसे ही हमारी बॉडी जो है, हमारी बॉडी या प्लांट्स हैं या लिविंग ऑर्गेनिज्म कोई भी है, वो भी एक तरह की ब्रिक्स से बना होता है, बिल्डिंग ब्लॉक से बना होता है, जिनको हम सेल्स कहते हैं। ठीक, तो वो सेल्स क्या होती है, कैसे होती है, उनमें क्या-क्या स्ट्रक्चर कैसा होता है, उनको हम कैसे देख पाते हैं, डिस्कवरी कैसे उनकी हुई, उनके अंदर जो ऑर्गेनलीज होते हैं उनकी फंक्शन क्या होती है, कौन-कौन सी टाइप के सेल्स होते हैं, वो हम इस यूनिट में पढ़ेंगे इंशाल्लाह। तो अब हम देखते हैं कि अगर आप एक लिविंग ऑर्गेनिज्म की तरफ देखोगे, कोई जानवर या इंसान या प्लांट या कोई भी, तो आपको बाहर से वो सेल्स नहीं दिखेगी। आपको क्या करना है, आपको बाहर से एक पार्ट दिखेगा, लाइक जिनसे से-, सेल से जो पार्ट बना होगा, एक आर्म दिखेगी, एक ब्रांच दिखेगी, ऐसे ही एक, अ, बर्ड की विंग दिखेगी, उसकी बीक दिखेगी, बट आपको वो जो उसमें छोटे-छोटे ब्लॉक्स बने होते हैं सेल्स, वो आपको नहीं दिखेंगे क्योंकि वो बहुत ही टाइनी होते हैं। उनको आपको देखने के लिए क्या करना होगा, उनके लिए कुछ इंस्ट्रूमेंट्स हमें चाहिए सेल्स को देखने के लिए, ठीक है। और इन इंस्ट्रूमेंट्स जो हैं, स-, कुछ इंस्ट्रूमेंट्स लाइक एक है, अ, लेंस, जो आपने बचपन में भी यूज़ किया होगा, लेकिन वो बहुत ही अच्छी क्वालिटी का होता है, लेकिन उससे हमें उतना ज़्यादा बारीक नहीं दिखता है। उससे अगर आप अपनी आर्म पे देखोगे, आपको थोड़े-थोड़े वो कंपार्टमेंट जैसे दिखेंगे, हिस्से जैसे, बट आपको पूरा एक सेल नहीं दिखेगी। तो उसको अच्छे से देखने के लिए हमें एक इंस्ट्रूमेंट है माइक्रोस्कोप। माइक्रोस्कोप के फिर डिफरेंट टाइप्स होते हैं, हैवी माइक्रोस्कोप्स होते हैं जो बहुत ही ज़्यादा बड़ा, इमेज बड़ी कर देते हैं। माइक्रोस्कोप क्या, उसका क्या, उसके डिफरेंट पार्ट्स होते हैं।
लाइक आई पीस ऊपर से जिसकी, जिस जहाँ से हम देखते हैं, फिर नीचे जहाँ हम स्लाइड रखते हैं, शीशा जिस पे हम कोई सैंपल रखते हैं, फिर मिरर जो लाइट रिफ्लेक्ट करता है एंड जो हमें फिर दिखाता है कि नीचे जो हमने चीज़ रखी है उसका बिल्कुल बहुत ही बड़ा वर्जन दिखाता है। लाइक डिफरेंट मैग्नीफिकेशन पावर होते हैं माइक्रोस्कोप पे, वो आपको पाँच गुना बड़ी इमेज भी दिखा सकता है, दस गुना भी, चालीस गुना भी, उससे ज़्यादा भी, लाइक सौ गुना तक इमेज आपको बड़ी दिखा सकता है। आप एक चीज़ नीचे रखोगे उसके, आपको उसको वो हंड्रेड टाइम्स बड़ा करके दिखाएगा। तो वो इनफ है सेल्स को देखने के लिए डिफरेंट बॉडी पार्ट्स पे। तो ये आपने देख लिया। अब अगर अगर आपको ये करना होगा, कैसे देखते हैं, तो आपको एक्सपेरिमेंटेशन करना होगा अपने स्कूल की लैब में जब स्कूल ओपन होंगे। एक स्लाइड लेनी होती है, उस पर एक वाटर ड्रॉप रखना होता है, फिर उस पर जो हमें जिस पार्ट की सेल्स देखनी है उसके एक स्लाइस, छोटी सी स्लाइस काट के उस पर रखना है, फिर माइक्रोस्कोप में देखोगे आपको वो सेल्स दिखेगी। ठीक, तो सेल्स जो मैं अभी बोल रहा हूँ ये बनी कैसी, इसमें क्या होता है, स्ट्रक्चर कैसा होता है। जैसे आप देखोगे ईंट जो सीर आसान उसमें क्या होता है, उसमें मिट्टी होती है, फिर उसको बहुत ही ज़्यादा हीट किया जाता है, फिर अगर आप उसको तोड़ोगे तो वो चूरा जैसा निकलेगा। ठीक, ऐसे ही सेल सेल का एक स्ट्रक्चर होता है एंड वो जो ईंट है वो रेक्टेंगुलर होगी, ऐसे ही सेल है इंपॉर्टेंट। चाहे प्लांट्स हो या एनिमल्स हो, सबकी सेल्स होती हैं, बट थोड़ी डिफरेंट होती हैं। कुछ ऑर्गेनिजम्स हैं लाइक बैक्टीरिया कुछ या एमीबा है, जिनकी सिर्फ जो सिर्फ एक सेल के बने होते हैं, बस वो एक सेल के होते हैं। एंड फिर एनिमल्स एंड प्लांट्स जो हैं वो multi cellular, multi means many, cellular means cells, multi मतलब बिलियंस ऑफ सेल्स होती हैं, करोड़ों अरबों की अरबों में एक एक ऑर्गेनिज्म में सेल्स होती हैं। तो सेल बनी कैसी होती है? ओके, सेल क्या होता है, पहले हम देखेंगे कि सेल लाइक इसकी डिस्कवरी कैसे हुई, इसको पहले पहली बार देखा किसने। एक साइंटिस्ट थे, इंग्लिश साइंटिस्ट, उसका नाम था रॉबर्ट हुक। उसने 1665 ईयर में सेल डिस्कवर की। उसने स्लाइसेस ऑफ कॉर्क लिए, उसको माइक्रोसॉफ्ट माइक्रोस्कोप के नीचे देखा, वहाँ पे उसको देखा, जो वहाँ पे उसने देखा स्ट्रक्चर, बिल्कुल जो आप देखते हैं मधुमक्खी होती है हनी बी, उसका जो वो होता है, वो जो बनाती है वो स्ट्रक्चर, आपने देखा होगा हनी कोम बनाती है, वहाँ जो स्ट्रक्चर होता है बिल्कुल वैसे उसको स्ट्रक्चर दिखा सेल्स का। तो फिर उस उसने इस स्ट्रक्चर का नाम लिख रखा सेल। तो वहाँ से ही फिर स्टडीज़ स्टार्ट हो गई सेल्स की। ऐसे ही अगर आप प्लांट सेल देखनी है तो आप अनियन पील ले सकते हैं, मतलब जो आपके घर में अनियन है उसका एक छोटा सा पील उठा के उसको आप माइक्रोस्कोप के अंदर देख सकते हैं। हाइड्रिला लीफ है, आप अपनी सेल्स को देखना होगा तो आप अपनी चीक से थोड़ा सलाइवा ले सकते हैं, थूक थोड़ी ले सकते हैं, उसको देख सकते हैं माइक्रोस्कोप में। ठीक, तो अब देखते हैं हम स्ट्रक्चर पार्ट्स। अब वो जो ऊपर वाले आप देखने स्लाइस या अनियन, वो आपको लेबोरेटरी में देखने पड़ेंगे। अब हम देखेंगे parts of cell, like structure of cell कैसे बनी होती है सेल।
मैं आपको एग्जांपल दूँगा अंडे की, एग। एग का क्या बना होता है? एग का बाहर एक कवर होता है, फिर उसके बाद एक जेली लाइक सबस्टेंस होता है, फिर उसके बाद यॉक होता है, जोन। ऐसे ही सेल्स का होता है। बाहर एक कवरिंग होती है जिसको हम बोलते हैं सेल मेम्ब्रेन, फिर उसके बाद एक लिक्विड होता है जिसको हम कहते हैं साइटोप्लाज्म, फिर इसके बाद एक न्यूक्लियस होता है जो जैसी वो अंडे की यॉक होती है जोन, तो आसान, उसको हम न्यूक्लियस कहते हैं। ये है सिंप्लीफाइड स्ट्रक्चर सेल का। अब ये जो cell membrane plus cytoplasm plus nucleus, इन तीनों को हम मिला के प्रोटोप्लाज्म कहते हैं, ठीक है। प्रोटोप्लाज्म जो है वो 99% प्रोटोप्लाज्म बना होता है कुछ एलिमेंट्स का, उसमें हाइड्रोजन है, नाइट्रोजन है, ऑक्सीजन है और कार्बन है। या आप पहले लेसन में आपने पढ़ा होगा ये एलिमेंट्स क्या होते हैं। बाकी फास्फोरस भी होते हैं, सल्फर भी, कैल्शियम भी, इन सब में इंपॉर्टेंस के लिए। एंड इनसे प्रोड्यूस क्या होता है, वाटर होता है, proteins, carbohydrates, fats, nucleic acid जो हमारी बॉडी के लिए ज़रूरी है। अब देखते हैं पहले सेल मेम्ब्रेन वो क्या होता है, बाहर की कवरिंग, उसको हम दूसरा नाम प्लाज्मा मेम्ब्रेन भी कह सकते हैं। वो एक थिन कवरिंग होती है, बहुत ही पतली कवरिंग होती है सेल की, जो जिसकी कुछ फंक्शंस होती हैं। जैसे अंडे का बाहर का कवर होता है उसकी फंक्शंस होती है, वो पहले सेल को प्रोटेक्ट करता है, लाइक अंडे को जैसे प्रोटेक्ट करता है शेल, वैसे ही सेल को प्रोटेक्ट करता है वो। वो सेल को एक शेप देता है, जैसे अंडे को गोल शेप वो शेल से मिलती है, अगर शेल ना हो तो अंडा ऐसे ही बह जाएगा, तो ऐसे ही शेप देता है सेल को सेल मेम्ब्रेन। एंड जो मटेरियल सेल के अंदर जाएगा और बाहर जाएगा वो इसी के थ्रू जाता है, वही डिसाइड करता है कौन जाएगा कौन अंदर आएगा, ओके। तो सॉर्ट ऑफ गेट कीपर की तरह है वो। अब जो साइटोप्लाज्म है, साइटोप्लाज्म क्या है, जेली लाइक सबस्टेंस है, जैसे अंडे की अंडे का होता है अंदर वाला सो लिक्विड, ज़्यादातर सेल की जगह वही लेता है। उसमें उसमें कुछ पार्ट्स होते हैं जिनको हम ऑर्गेनेलीज कहते हैं, डिफरेंट पार्ट्स, उनकी डिफरेंट फंक्शंस होते हैं। बहुत सारे लाइक हम देखते हैं एंडोप्लाज्म रेटिकुलम है, उसमें माइटोकॉन्ड्रिया है, जो आप आगे आगे बढ़ोगे इंशाल्लाह, तो वो डिफरेंट फंक्शंस बॉडी के करते हैं। उसके बाद है न्यूक्लियस। न्यूक्लियस सेल के बिल्कुल बीच अंदर खड़ा, अंदर बैठा होता है। वो आप मानिए अपने स्कूल के प्रिंसिपल की तरह वही बॉस होता है न्यूक्लियस, वही डिसाइड करता है सब कुछ, हमारी बॉडी का सब कुछ डिसाइड न्यूक्लियस से होता है, क्योंकि उसमें एक चीज़ होती है क्रोमोसोम्स, डीएनए हमारा होता है। डीएनए से, डीएनए हमें पेरेंट से मिलता है, पापा मम्मी दोनों से, एंड वही हम पास ऑन करते हैं अपनी दूसरी जनरेशन्स के लिए। तो डीएनए में ही सारी इन्फॉर्मेशन होती है कि ये कितना बड़ा, इसकी हाइट कितनी होगी, इसका कलर कैसा होगा, इसकी आई कलर कितना होगा, हेयर कैसा होगा, इंटेलिजेंस कैसी, सब कुछ सब कुछ डीएनए में होता है। उसी से फिर डिक्टेट होता है, जैसे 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 हम बड़े होते हैं उसी से सब कुछ पता होता है कि डिफरेंसेस क्या है, मैं और आप में डिफरेंस जो है वो डीएनए के थ्रू होती है सारे डिफरेंसेस। तो वो होता है न्यूक्लियस में, इसीलिए न्यूक्लियस को बॉस कहते हैं, उसी से सब कुछ डिक्टेट होता है, ठीक है।
अब न्यूक्लियस जो है उसका भी थोड़ा स्ट्रक्चर होता है। न्यूक्लियस जैसे उसका सेल मेम्ब्रेन था, न्यूक्लियस का बाहर का कवरिंग उसको हम न्यूक्लियर मेम्ब्रेन कहते हैं। अब जो वो साइटोप्लाज्म और न्यूक्लियस को बीच में लाइक जैसे वो सेल मेम्ब्रेन उसको डिवाइड करता था, ऐसे ही न्यूक्लियस को बचाता है न्यूक्लियस न्यूक्लियर मेम्ब्रेन। अब वहाँ जो है साइटोप्लाज्म था, सेल का प्लाज्म, यहाँ पे है न्यूक्लियोप्लाज्म, इसके अंदर फिर न्यूक्लियस का प्लाज्म। फिर उस न्यूक्लियस न्यूक्लियोप्लाज्म में जैसे साइटोप्लाज्म में न्यूक्लियस बीच में था, ऐसे ही न्यूक्लियोप्लाज्म में बीच में क्रोमोसोम्स और न्यूक्लियोलाई हैं, ठीक है। क्रोमोसोम मैंने अभी पढ़ा, बोला आपको डीएनए के मतलब कि थ्रेड्स होते हैं, जैसे वो होते हैं आपके थ्रेड्स घर में पनगोठ आसान से, वैसे ही होते हैं क्रोमोसोम जिनमें डीएनए, जिसमें पूरी इन्फॉर्मेशन स्टोर होती है, जो फिर बच्चों को आगे आगे जनरेशन में जाती है। तो न्यूक्लियस की फंक्शन क्या होती है? ट्रांस कैरेक्टर्स जो एक जनरेशन एक जनरेशन से दूसरी जनरेशन तक पहुंचाता है। जैसे आप पापा मम्मी के कुछ कैरेक्टर्स आप तक आ गए, तभी आप थोड़ा पापा से मिलते हैं, थोड़ा मम्मी से भी मिलते हैं, वो न्यूक्लियर न्यूक्लियस के थ्रू, क्रोमोसोम्स के थ्रू। एंड न्यूक्लियस सारी लाइफ फंक्शन जो हमारी है इन सेल के अंदर या सेल के बाहर भी सब कुछ वही कंट्रोल करता है। अब हैं कुछ ऑर्गेनेलीज जो साइटोप्लाज्म में होते हैं, जो भी मैंने आपको कहा था, हम आगे पढ़ेंगे। उसमें एक है लाइक माइटोकॉन्ड्रिया है, क्लोरोप्लास्ट है। माइटोकॉन्ड्रिया होता है रॉड या स्फेरिकल शेप, क्लोरोप्लास्ट जो सिर्फ प्लांट सेल्स में होता है, एनिमल सेल्स में नहीं होता है। ऐसे endoplasmic reticulum, Golgi complex, lysosomes, ribosomes, ये सब आप डिटेल में पढ़ोगे नेक्स्ट क्लासेस में। अभी यहाँ पे आपको ये पढ़ने की <laughs> ज़रूरत नहीं है। एक और चीज़ है सेल वॉल। सेल की आउट सेल का आउटर टफ वॉल एक होता है वो, लेकिन एनिमल सेल्स में नहीं होता है। आपको पता होगा कि सेल्स डिफरेंट होती हैं, एनिमल सेल का स्ट्रक्चर थोड़ा सा डिफरेंट होता है प्लांट सेल के से। तो एनिमल सेल में सेल वॉल नहीं होता है, सिर्फ सेल मेम्ब्रेन होता है। बट जो प्लांट सेल है उसमें सेल वॉल भी होता है। सेल वॉल एक एक्स्ट्रा कवरिंग होती है जो टफ होती है, हार्ड होती है। क्यों? क्योंकि आपको पता है प्लांट्स जो है उनमें कुछ वो नहीं होता है, मतलब बोन्स नहीं होती है, ऐसा स्ट्रक्चर नहीं होता है जिनसे वो हमारी तरह खड़े रह सके। तो उनको खड़ा रखने के लिए, उनको स्टिफ रखने के लिए सेल्स अपने अपने इर्द गिर्द एक टफ कवरिंग प्रोड्यूस करते हैं, जिसको हम सेल वॉल कहते हैं, जिससे वो प्लांट्स खड़े रह सकते हैं बिल्कुल। उससे रिजिडिटी मिलती है सेल को, प्रोटेक्शन भी मिलती है, ठीक है। और क्लोरोप्लास्ट भी होता है प्लांट सेल के अंदर। क्लोरोप्लास्ट किस लिए काम आता है? जो प्लांट्स फोटोसिंथेसिस करते हैं, अपना फूड खुद प्रोड्यूस करते हैं, उसके लिए काम आता है। उनको हम उनको फूड देने की ज़रूरत नहीं पड़ती है, तो उसके लिए क्लोरोप्लास्ट ज़रूरत पड़ती है। इसीलिए प्लांट्स में क्लोरोप्लास्ट है, एनिमल्स में नहीं है।
एक और चीज़ है वैक्यूल्स। देखो वैक्यूल्स जैसे आप मानो वैक्यूल्स मानो आप एक किला है, उसके उसके अंदर एक सिक्योरिटी बैठी है, जो जो आ, कोई बाहर के कुछ वो डाकू वगैरह आएँगे उनको हटाने के लिए बैठे होंगे सिक्योरिटी गार्ड्स, वैसे ही वैक्यूल्स हैं। जब सेल ये पूरी फंक्शनिंग करती है, अपना काम करती है, फैक्ट्री जैसे फैक्ट्री में एग्जांपल देता हूँ, पूरी फंक्शनिंग करती है फैक्ट्री, ऐसे ही सेल पूरी फंक्शनिंग करती है दिन रात, तो उसमें कुछ केमिकल सबस्टेंसेस प्रोड्यूस होते हैं, वेस्ट कुछ प्रोड्यूस होता है जिसको बाहर निकालना पड़ता है। तो जैसे फिर फैक्ट्री में एक रखते हैं हम डस्टबिन रखते हैं, ऐसे ही रखते हैं हम कुछ पाइप्स रखते हैं जिनके थ्रू वेस्ट बाहर जाता है, इसी ऐसे ही सेल में होते हैं वैक्यूल्स। वैक्यूल्स कुछ स्पेसेस होती हैं जो जो भी ये केमिकल सबस्टेंसेस हार्मफुल सबस्टेंसेस हैं उनको अपने अंदर लेते हैं वैक्यूल्स, उन ख़त्म कर देते हैं। तो ये वैक्यूल्स का काम है। प्लांट एनिमल सेल्स में थोड़े कम वैक्यूल्स होते हैं, बट प्लांट सेल्स में बहुत ज़्यादा वैक्यूल्स होते हैं। ऐसे ही है सीलिया एंड फ्लैजेला, सिंगुलर इसका सीलिया का सिंगुलर है सीलियम, फ्लैजेला का है फ्लैजेलम। ये कुछ ऑर्गेनिज्म में होते हैं, सेल को बाहर की तरफ वो ना आप देखोगे तो हेयर लाइक सबस्टेंसेस होते हैं मोमेंट के, सेल को, सेल की मोमेंट के लिए। पैरामीशियम में आप देखोगे, यूग्लिना में। तो प्लांट और एनिमल सेल में कुछ कॉमन चीज़ें हैं, ठीक है। प्लाज्मा मेम्ब्रेन दोनों में है, लाइक सेल मेम्ब्रेन, न्यूक्लियस दोनों में प्रेजेंट है, माइटोकॉन्ड्रिया भी दोनों में है, endoplasmic reticulum, Golgi complex, lysosomes, ribosome दोनों में है। डिफरेंसेस क्या है, एनिमल सेल में सेल वॉल नहीं है, प्लांट सेल में सेल वॉल होता है। क्लोरोप्लास्ट एनिमल सेल में नहीं है, क्लोरोप्लास्ट प्लांट सेल में होता है। वैक्यूल्स अगर वैसे एनिमल सेल में तो एब्सेंट होते हैं, अगर होंगे तो छोटे साइज़ के होंगे। अब प्लांट सेल में बहुत ही बड़े वैक्यूल्स होते हैं। एंड ऑर्गेनेलीज जो हैं उनके डिफरेंट ये फंक्शन होते हैं। तो जो ऑर्गेनेलीज होते हैं लाइक माइटोकॉन्ड्रिया होता है, उसको हम power power house of the cell कहते हैं। जैसे ग्रिड होता है हमारे हमारे यहाँ पावर हाउस, वैसे ही सेल का पावर हाउस ये होता है। उसके वो उसके कुछ फंक्शंस होते हैं सेल में, रेस्पिरेशन, सेल को एनर्जी देता है वो काम करने के लिए। ऐसे क्लोरोप्लास्ट जो है वो होता है सिर्फ प्लांट सेल्स में, उस उसमें ग्रीन पिगमेंट होता है क्लोरोफिल, जो फूड बनाने में काम करता है, फोटोसिंथेसिस करने की काम आता है। ऐसे ही एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम क्या होता है, वो लाइफ लाइफ फंक्शनिंग जो सेल के अंदर फंक्शनिंग होती है उनके लिए एक प्लेटफॉर्म, एक सरफेस प्रोवाइड करता है जिस पे सारी ये चीज़ें हों। गोल्जी कॉम्प्लेक्स का काम क्या होता है, it collects and distributes the substances made in the cell. जो सेल में सबस्टेंसेस बनते हैं, प्रोटीन्स, हार्मोन्स वगैरह, उनको वो कलेक्ट करता है फिर डिस्ट्रीब्यूट करता है डिफरेंट एरियाज में। ऐसे लाइसोसोम्स होते हैं, उनको हम सुसाइड बैग बैग्स कहते हैं। लाइसोसोम्स का काम है कंटेंट एंजाइम व्हिच ब्रेक डाउन करता है, डिस्ट्रॉय करता है कुछ मटेरियल्स को, अनटॉक्सिक मटेरियल जो अनवांटेड मटेरियल है उसको लेके डिस्ट्रॉय करता है। तो आज के लिए इतना ही। कल हम पढ़ेंगे diversity in cells, like different types के सेल्स जो होते हैं, कितने नंबर के होते हैं, कितना साइज़ होता है सेल का, शेप कैसी होती है, कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट सेल के जो हम कल के लेक्चर में कवर करेंगे। आप घर पे भी अच्छे से पढ़िएगा ये। खुदा हाफिज़।